जो समाज अपनी औरतों को इज़त नहीं दे सकता उसे अपने आपको इंसानी समाज कहने का कोई आख नहीं है मड़पूर के घटना को लेकर फिल्म अमेता अक्षे कुमार का बड़ा बयान सामने आया है जी हाँ उनका साफ तोर पर कहना है कि जो इंसान अपने घर परिवार में औरतों और बच्चियों को इज़त नहीं दे सकता उसको समाज में रहने का आधिकार नहीं है उनका साफ तोर पर कहना है मैं एक बेटी का बाप हूँ अगर ना भी होता तो ऐसे लोगों पर खून खौलता है जी हाँ और बहुत कुछ कह रहे हैं क्या कुछ कह रहे हैं एक्षे कुमार आप सुने लगा बाइगार लेकिन मेरा खून खौलता है एक बेटी का बाप हूँ और ना भी होता तो शायद यही कहता कि जो समाज अपनी औरतों को इज़त नहीं दे सकता उसे अपने आपको इंसानी समाज कहने का कोई आख नहीं है और सबसे ज़ादा शरम की बात पता क्या है कुछ लोग रहा चलते किसी लड़की की हारस्मेंट को भी जस्टिफाई करने की आउकात रखते हैं लड़की ने छोटे कपड़े पहने क्यों लड़की रात में घर से बार गई क्यों अरे शरम करो यार छोटे किसी लड़की के कपड़े नहीं छोटे आपकी सोच है यह बत्तमिजी करने वाले लोग किसी दूसरे प्लानेट से नहीं है यह हमारे यहां से ही है आपके और मेरे जैसे घरों से ही है हम सब के बीच में ही घूमते हैं यह दरिंडे अभी भी वक्त है सुधर जाओ याद रखना जिस दिन इस देश की बेटी ने पलट के जवाब दिया न अगर तुमारी अकल ठिकाने आ जाएगी अकल ठिकाने नहीं सुधरों के तो बात भूल जाओ सीधा उपर सिधार जाओ दिक्षांस एडू टेक लाया है दिक्षांस डिजिटल क्लास दिक्षांस डिजिटल क्लास का उपयोग कर शात्र बना सकते हैं पढ़ाई को बेहद आसान और मज़ेदार दिक्षांस डिजिटल क्लास को स्कूल में बैट कर देखना है तो पेंड्राइब और स्मार्ट टीवी वनेगा सही माध्यम चलिए अब ये भी जानते हैं कि दिक्षांस डिजिटल क्लास का फ्री स्ट्रक्चर क्या होगा अगर आपको डेमो करना है तो उसके लिए आप दिक्षांस डिजिटल क्लास के यूटुब चैनल को विजिट कर सकते हैं हमारे यूटुब चैनल को सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को लाइक करना ना भूले धन्यवाद